हेलो फ्रेंड, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका Gharelu gulati के इस नए वीडियो में। मैं आज आपको बताऊंगी कि आप गुटखा, सिगरेट, तंबाकू, बीड़ी या दारू कैसे छोड़ सकते हैं। मैं आज आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगी जो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट आपके जो आप दारू या गुटखा खाते हैं, सिगरेट पीते हैं, हंड्रेड परसेंट छूट जाएगा। ये मैं आपको गारंटी देती हूँ। ये हंड्रेड परसेंट आजमाया हुआ नुस्खा है, क्योंकि जो नुस्खा मैं आज आपको यहाँ बताने वाली हूँ वो मेरे जो दादाजी थे वो गुटखा खाते थे और सिगरेट पीते थे। उन्होंने ये नुस्खा आजमाया, उनकी दा सॉरी उनकी सिगरेट और उनका गुटखा छूट गया है। तो मैं ये वीडियो आपको आपके लिए इसीलिए बना रही हूँ क्योंकि आजमाया हुआ नुस्खा है। ये बिल्कुल जो मेरे दादाजी ने अपनाया था वो मैं आज आपको यहाँ बताने वाली हूँ कि आपकी जो दारू की, सिगरेट की या गुटखे की जो खाने की लत है वो से आप कैसे ठीक कर, मतलब आदत आप छुड़ा सकते हैं और आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इससे पहले मैं बता दूं गुटखा कितने रुपए का मिलता। एक गुटखा आपको मिलता है दस रुपये का, उसमें कितना पाव पाँच ग्राम आता ही है, तो वो आपका दस रुपये का आपको मिलता है। तो आप किलो से लेंगे तो आपको बहुत इससे महंगा पड़ेगा। तो इससे आप दस रुपये के काजू खा लीजिए, बादाम खा लीजिए, तो वो आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और आप जो इतनी महंगी चीज़ खा रहे हैं, यानी जो आप गुटखा खरीद रहे हो, दारू पी रहे हो, वो जितनी महंगी चीज़ है उससे सस्ती आपको आपकी सेहतमंद चीज़ मिल जाएगी और ये आपको बिल्कुल कम बोझ। और मैं आपको बता दूं, एक साल में भारत में एक साल में बीस हज़ार लोग कैंसर से पीड़ित लोग ही मरते हैं, यानी जो गुटखा, सिगरेट या दारू पीते हैं तो बीस हज़ार लोग हमारे भारत में हर साल मर रहे हैं। तो उनका उनकी यही वजह है कि वो नशा करते हैं दारू का या सिगरेट का या तंबाकू का, तो उन्हीं के कारण इनकी मृत्यु हो रही है। तो आप कृपया करके और अपने परिवारों को दुख ना दें और आप चाहें तो आप गुटखा, सिगरेट या दारू छोड़ सकते हैं। तो मैं आज आपको इसी ये पर एक रेमेडी बताऊंगी कि आप नशा किस प्रकार छोड़ सकते हैं। तो आइए जानते हैं किस प्रकार। अगर आप गुटखा खा रहे हो तो आप क्या करें, अदरक है, ठंड के मौसम में, सॉरी सर्दियों के मौसम में अदरक तो हमारे यहाँ होते हैं, क्योंकि चाय हम हमारे यहाँ चाय में या कॉफ़ी में अदरक हम डालते हैं या दूध में हम अदरक डालते हैं, क्योंकि सर्दियों के दिनों में अदरक एक ऐसी चीज़ होती है जो स्वाद हमारा बढ़ा देती। और अदरक आप सोचकर आपको हैरानी होगी, आप सोच रहे होंगे कि एक अदरक हमारी दारू कैसे छुड़ा सकता है। तो अदरक में एक सल्फर नामक एक मतलब एक वो पाया जाता है विटामिन तो इससे आपको सल्फ़र जैसा एक ऐसा होता है जो आपकी जो सल्फ़र इसमें पाया जाता है। सल्फ़र क्या होता है ये मैं आपको बताऊँ। सल्फ़र से आपको क्या होता है कि सल्फ़र जो आपका होता है वो जो आपकी तलब आती है उसे ये रोकता है। यानी अदरक सल्फ़र, अदरक में सल्फ़र होता है, उससे क्या होता है जो आपको तलब आती है दारू, सिगरेट या किसी की भी, तो वो आपको बिल्कुल इससे आपको कंट्रोल में आएगी। तो आप करिए क्या, इसके छोटे छोटे टुकड़े कीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक नमक मिला लीजिए, नींबू मिला लीजिए और धूप में रखने के लिए, सूखने के लिए रख दीजिए। उसके बाद आप, आपको जब भी याद आए गुटखे की, तो आप क्या करिए, एक टुकड़ा निकाल कर चूसते रहिए, उसे चबाना नहीं, सिर्फ उसे चूसते रहिए। जब तक चूसिए जब तक आपकी वो लत ठीक ना हो जाए, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और आप सिगरेट और शराब के लिए भी ये नुस्खा यूज़ कर सकते हैं। आप इसकी गोलियां बनाइए, छोटे छोटे टुकड़े कीजिए और जब भी आपको किसी की भी याद आए, आपको तलब हो, तो आप इसका यूज़ कीजिए। तो I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आए, इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि सब उसका फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद।